तो अगर आपको फ्यूचर एंड ऑप्शन के प्राइस एक्शन सेलेक्ट करने में दिक्कत हो रही है तो आप सुबह हमारा टेलीग्राम चैनल देख सकते हैं। जैसा कि हम लोगों ने बंधन बैंक दिया था लास्ट ट्रेडिंग सेशन में, तो आप देख सकते हैं कितना बड़ा मोमेंटम आया है, पांच परसेंट तक का मोमेंटम आया है। पहले से रेडी है हमारा फ्यूचर एंड ऑप्शन, कल देखिएगा पोस्ट किया जाएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, फ्री चैनल है, जाके ज्वाइन करिएगा। बहुत इंपॉर्टेंट डेटा लाया हूं और डेटा मैं लाया हूं तकरीबन तकरीबन मैंने बाईस देशों का, देखिएगा यहाँ पे रिपोर्ट एक तरीके से डेटा कलेक्ट करा है। अब आपको इससे भी कंफर्मेशन ना हो रहा हो कि बैंकों में एक्चुअली में पंपिंग चल रही है, but the thing is global banks में प्रॉब्लम आने वाली है। इस डेटा के बाद मैं बहुत कुछ देखिएगा आपको क्लैरिफाई भी कर दूंगा, लेकिन पहले मैं आपको बता देता हूं इनके बारे में ताकि आप थोड़ा सा कॉन्फिडेंट हो जाएं। नील्स क्रिस्टेंसन देखिएगा है, इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो मैं आपको इनके बारे में थोड़ी सी जानकारी दे देता हूं। इसके अलावा Andrew Hunter deputy chief US economist, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पे जो डेटा है वो रिलायबल कितना है, वो कौन दे रहा है। एंड्रयू हंटर डेप्यूटी चीफ हैं ये यूएस इकोनॉमिस्ट के, कैपिटल इकोनॉमिक्स के। उन्होंने कहा है कि अब यूएस देखिएगा मंदी में जा रहा है, पूरी तरीके से समर्स में मंदी में यूएस आ सकता है जब इंडिया में समर्स होंगे। अब ये अब मैं आपको फैक्ट एंड फिगर के साथ बताता हूं, और केवल यूएस नहीं, मैंने यहाँ बाईस नेशंस का नाम लिया है, तो आपको भी पता होना चाहिए कि यहाँ पे डेटा बड़ा डेटा होगा। तो सबसे पहले डेटा आना था तो डेटा आ चुका है। गोल्ड के प्राइस कभी भी देखिएगा पास्ट में 20-25 इयर्स में कभी भी दो एसेट क्लास एक पर एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में अगर चल रहे हैं तो इसका मतलब है किसी एक में पंपिंग चल रही है। आपको पता है गोल्ड में अगर लोग इतना इन्वेस्ट कर रहे हैं कि गोल्ड ऑल टाइम हाई पे खड़ा हुआ है, गोल्ड में इतना मोमेंटम है कि 2023 में सबसे ज्यादा रिटर्न देने वाली एसेट गोल्ड है, तो इसका मतलब है इक्विटी मार्केट में प्रॉफिट बुकिंग आनी है। ये एक कॉमन फैक्टर है 20-25 इयर्स का, आप देखिएगा पहले आप जाके चेकआउट कर सकते हैं पूरा जो ट्रैक रिकॉर्ड है, इतिहास है। दूसरी बात, अब आपको देखना होता है कि अब जितने भी मल्टीपल रेट हाइक किए जा रहे हैं उसका इंपैक्ट कहां पे आ रहा है। तो इंपैक्ट अगर आप देखेंगे तो इंपैक्ट आ रहा होगा इकॉनमी में। तो इंपैक्ट का एक इंडिकेटर होता है। इंडिकेटर क्या होता है कि आपकी इकॉनमी सिकुड़ रही है कि आपकी इकॉनमी फैल रही है। इंग्लिश में इसको कहते हैं कॉन्ट्रैक्शन और एक्सपेंशन।
एक्सपेंशन के लिए देखिएगा जो डेटा, जो इंडिकेटर लिया जाता है वो पीएमआई का लिया जाता है 50 प्लस, यानी कि 50 के ऊपर है तो आपकी इकॉनमी में रफ्तार आ रही है, वो तेजी से एक्सपैंड कर रही है और उसमें देखिएगा काफी अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रही है, economic activity well maintain manner में एक्सपैंड हो रही है। और अगर ये देखिएगा 50 से कम होता है तो इसका मतलब आपकी इकॉनमी सिकुड़ रही है, कॉन्ट्रैक्शन में जा रही है। और अगर ये देखिएगा 47 के नीचे या फिर देखिएगा 45 के आसपास पहुंच रहा होता है तो आप कह सकते हैं इकोनॉमिक एक्टिविटी देखिएगा पैसिव हो गई है, लाइक एक तरीके से पैसिमिस्ट, निराशावादी माहौल बन रहा है इकोनॉमी में और रिसेशन, स्लो डाउन जैसे इंडिकेशन मिल रहे हैं। तो यही कुछ ऐसा देखने को मिल रहा है। The gold market is holding near session high supported by growing recession fear, यानी कि सभी को पता है गोल्ड में इन्वेस्ट करो, गोल्ड में इन्वेस्ट करो, क्योंकि अमेरिका में मंदी आने वाली है अकॉर्डिंग टू द डेटा. तो अगर आप देखेंगे आईएसएम का डेटा आ चुका है, institute of for supply management का, और आईएसएम का जो डेटा आया है उसमें देखिएगा बहुत बड़ा डीप ड्रॉप कॉन्ट्रैक्शन देखने को मिला है और ये 46.3 पे आ चुका है और ये 47.7 पे था, वहां से कम होके आया है। एक्सपेक्टेशन देखिएगा काफी ज्यादा थी बट वैसा डेटा नहीं आया है। और आगे अगर आप देखेंगे द मार्च देखिएगा composite index reading reflect companies continue to slow output to better match demand for the first half of the 2023, यानी कि कंपनियां अपने आउटपुट को, अपने प्रोडक्शन को धीरे धीरे करके स्लो डाउन कर रहे हैं ताकि वो डिमांड के हिसाब से चल सकें। वो ओवर सप्लाई कर लेंगे तो उनका लॉस भी होगा और डिमांड इस समय है नहीं, तो अकॉर्डिंग टू डिमांड चल रहे हैं। और अगर आप देखेंगे growth in the late summer early fall period, और देखिएगा आईएसएम भी एक, अ, कह रहा है कि अभी जिस तरीके से गोल्ड $2000 पे टच कर रहा है इनिशियल रिएक्शन और to the disappointing manufacturing data, तो उसको देखते हुए ये लगता है कि अभी हम और भी ज़्यादा न्यू ऑर्डर जो हैं वो और भी ज़्यादा गिर रहे हैं, 44.3 के आसपास हैं। और अगर इस तरीके के ऑर्डर आपको देखने को मिल रहे हैं, इस तरीके का रिडक्शन देखने को मिल रहा है, तो it means कि यहाँ पे इम्पैक्ट पड़ने वाला है और यहाँ पे जो शुरुआत है अमेरिकन इकॉनमी की वो रिसेशन की तरफ हो रही है। और जब अमेरिकन इकॉनमी रिसेशन की तरफ जाएगी तो आपको पता है बैंक्स भी यहाँ के डूबेंगे।
तो आप देख सकते हैं while it's probably too soon to expect the banking sector turmoil to have had much impact on the manufacture, it has only strengthened our belief that domestic demand growth is set to weaken sharply. तो ये कंफर्म है कि जो डिमांड है वो तो शार्पली डाउन होगी, बाकी बैंकिंग सेक्टर का देखिएगा एक्सपेक्टेशन आपको टाइम टू टाइम देखने को मिलेगा। दूसरा डेटा देखिएगा आपका ये आ चुका है, कंस्ट्रक्शन की स्पेंडिंग भी काफी तेजी से कम हो रही है, तो यानी कि housing sector, reality space America में डाउन है। तीसरा डेटा यूरोपियन सेंट्रल बैंक देखिएगा अभी फिर से एक रेट हाइक की बात कर रहा है, जो कि यूरोजोन में जहां पे 20 नेशंस हैं, बा-, 20 से 22 देश हैं, तो वहां पे अगर आप देखेंगे तो वहां का डेटा भी क्या कह रहा है कि डीप डाउन ट्रेंड आया है, डीप डाउन ट्रेंड देखिएगा वहां की मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी में भी डीप डाउन ट्रेंड आया है। तो ये ओवरऑल देखिएगा जहां से आप पैसा बनाते हो, जहां पे आप एक्सपोर्ट करते हो, अमेरिका और वेस्टर्न नेशंस, ये सबसे ज्यादा पैसा बना के देने वाले देश हैं। अगर यहां से डिमांड नहीं आएगी तो आपकी इकॉनमी पे भी इस पे का इंपैक्ट पड़ेगा, आपके बैंकिंग पे भी इसका इंपैक्ट पड़ेगा, आपकी कंपनीज पे भी इसका इंपैक्ट पड़ेगा। और then after that अगर आप देखेंगे तो यहां पे आपको उसका इंपैक्ट कैपिटल मार्केट पे भी देखने को मिलेगा, क्योंकि यहां का जो डेटा आया है वो भी काफी ज्यादा कम आया है, उसमें भी देखिएगा काफी ज्यादा फॉल देखने को मिला है। तो इसीलिए कहते हैं थोड़ा सा कॉशियस रहिएगा इस पर्टिकुलर मार्केट में, जब डिप मिले तभी इन्वेस्ट करना है, ऊपर के लेवल पे इन्वेस्ट नहीं करना है। मार्केट में कोई भी न्यूज ऊपर की तरफ से प्रॉफिट बुकिंग ला सकती है। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.